आप मुझसे यह कहेंगे कि मेरे उपर तो बिल्कुल जूटा केस हुआ हुआ है तब भी मैं आपको यह कहूँगा कि आपका केस जो है इलिजिबल ही नहीं है क्वाशिंग के लिए अब से पहले आपको यह जानना है कि आपकी FIR क्वाश हो सकती है या नहीं हो सकती है एक और चीज का आपको ख्याल रखना है जब भी क्वाशिंग के लिए जाए तो जो लोगर कोट में प्रिसीडिंग स्पेंडिंग है उसमें स्टे जरूर मांगे क्वाशिंग में जो है थोड़ा टाइम लग जाता है एक से दो साल का समय लग जाता है और अगर अगर अब अगर आपके सामने एक बहुत ही बैतरीन वीडियो प्रसुत करने जा रहा हूं आज मैं आपको यह बताने जा रहा हूं कि 498 की जो क्वाशिंग है उसका पूरा प्रॉसस क्या है कैसे हाइप 498 की पेटिशन डील करता है कैसे उसे डिस्पोस आफ करता है हेरिंग में क्या-क क्या होता है यह पूरा आज जो है इस वीडियो के थ्रू मैं आपको आज बताने जा रहा हूं कि 498 की क्वाशिंग 95% केस में पॉसिबल ही नहीं होती अगर आप मुझसे यह कहेंगी कि मेरे उपर तो बिल्कुल जूटा केस हुआ हुआ है तब भी मैं आपको यह कहूँगा कि आपका केस जो है एलीजीबल ही नहीं है क्या के लिए ऐसा क्यूंग है कि हमेशा जो है लोवर कोट का फंक्शन यह होता है कि आपका जो यह जो अविडेंस है या दूसरी पार्टी का जो अविदेंस है वह एनलाइज करके अपनी जज्जमेंट दे यह पूरा फंक्शन होता है लोगर कोट का हाई कोट का फंक्शन होता है कि वह यह देखे कि बेसिक इंग्रीडियेंट्स है या नहीं है भजनलाल वरसे स्टेट ऑफ हर्याना की जज्जमेंट अनुबल सुप्रीम कोट की उसमें यह गाइडलाइन्स दी हुई है कि कब जो है हाई कोट में जो है और था करता है और आपने यह देखा ऊए कई क्वाशिंग हो जाती है ऑल आपके मेंट्रेबोनेंट्स टेशी स्टेमीर होता है यह मैं आपको बताता हूँ इसमें सबसे इंपर्टन्न चीज थन लेटिव जो है अगर आपके एलेक्शेंग उसमें उनकी पॉसिब अगर उसमें dowry allegations नहीं है कोई और allegations मेरे पास एक मेरे के क्लाइन का case आया था और उस case में यह हुआ था जो allegations थे उसमें वह dowry harassment के नहीं थे जबकि बस interference के थे कि इन्होंने जो है मेरी matrimonial life में interfere किया बस यही एक allegations है dowry demand के allegations नहीं थे हैना ही harassment कोई भी तो ऐसे मामले में high court interfere करके क्वाश कर सकता है या फिर extra marital affair में तो honorable supreme court की judgment है कि अगर FIR में extra marital affair के allegations है तब भी वो FIR जो है क्वाश हो सकती है तो सबसे पहले आपको यह जानना है कि आपकी FIR क्वाश हो सकती है या नहीं हो सकती है तो इसके लिए थोड़ा deep analysis करने की ज़रूरत है FIR में 95% cases नहीं होंगे quash फिर भी वो 5% cases है जिसमें quash हो सकता है और relatives की quashing थोड़ा easy रहती है honorable high court में तो पहले आपको case को analyze करना है और पहले यह देखना है कि आपका case बनता भी है quashing के लिए या नहीं बनता है अब बात करते हैं दूसरी चीजों की दूसरी चीज यह हो गई कि अब बात करते प्रॉसेस की प्रॉसेस क्या होता है सबसे पहले आप एक petition डालेंगे honorable high court में honorable high court उस petition पर स्टेट और complainant को notice issue करेगा कि वह अपना जवाब इस पर दे स्टेट अपनी status report फाइल करेगी और वह बताएगी कि क्यूं 498 का case बनता है और 406 का case बनता है और ऐसे ही जो है complainant अपना response फाइल करेगा करेगी और उसमें जो है important चीज यह है कि वह भी यह बत अपो है को ऐसे में आपको rejoinder के लिए भी बोल सकता है यानि जो उनका reply आया है उनके response में आपको कुछ अगर कहना है तो आप वह भी जो है on record ला सकते हैं और कुछ अगर additional documents है उस stage पे आप वह भी on record ला सकते हैं जब pleadings ऐसी complete हो जाएंगी उसके बाद case final arguments के लिए honorable high court में लग जा करते हैं और case आपका पूरा जो है consider किया जाएगा आपका question के लिए कि वह fit case है question का यह नहीं है जादा तर मामलों में relatives को जो है जल्दी जो है को जो है question कर देता है relative जारी mother-father sister की question हो जाती है कई cases में कई cases में नहीं भी होती है अगर specific role दिया हुआ है अगर आपकी question नहीं होत सब्सक्राइब कर सकते हैं एक और चीज़ का आपको ख्याल रखना है जब भी question के लिए जाए तो at least जो लोवर कोट में प्रिसीडिंग spending है उसमें stay जरूर मांगे मैंने ऐसा किया था Bombay High Court में और मुझे stay honorable high court में ग्रांड कर दिया रही था तो नीचे का जो ट्रायल था वो तब तक आपका नीचे case चलेगा तो फिर quashing का कोई फाइदा नहीं है तो stay के लिए आप जरूर प्रेस कीजिए इसके बाद मैं आपको मैंने एक series बनाई हुई है आपके email ID पर रोज ऐसे mail मेरी तरफ से आते रहेंगे आपको क्या करना description box में जाके link पर क्लिक करना है और subscribe कर करना है मेरे newsletter पर एक बार आपने यह subscribe कर दिया तो आपको मेरी तरफ से सारे के सारे जो email मेरी तरफ से वह आएंगे आपके case में आपकी मदद करेंगे वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो प्लीज मेरे चैनल को subscribe क यह वीडियो को लाइक कीजिए धन्यवाद थैंक्यू वेरी मच्च